इसकन्द पुराण यहां तक करती है कि इस कथा के चरीत्र को जो श्रवन कर लेता है उसको 26 एकादशी करने भी नहीं पड़ती इस एकादशी की केवल ये कथा सुनकर ही वो तर जाता है बहुत ध्यान से सुनना इसको कथा तो बड़े भाव से सुन लो इसको बड़े प्रेमस इसलिए सारी एकादशीयों में निर्जला एकादशी की महत्वता सास्त्र प्रमान करता है निर्जला एकादशी का उध्यापन जो करा जाता है उसका उध्यापन और प्रदोश का जो उध्यापन करा जाता है इन दोनों का करम लगवग लगवग एक जैस तो निर्जला पह खेलती हो यहां पर आकर खड़ी हो गई क्या हुआ क्या हुआ कि तुमको गवलोगधाम में आनंद की अनुगूती नहीं हो रही है जो तुम बेकुंट में आई है कि निर्जला घुमती घुमती बगवान के सम्मूंख में पूज़ा निर्जला के तुम एक आदशी पूआ क्या कारण है यहां आने का वेकुंट पहुंचने का कि वह द्यांदेना मारज्जी शास्त कता है सोमवार मंगलवार बुद्वार गुरुवार सुक्करवार संवार ये देवता गोदेवता सब के ब्रत कर लो आपको परमात्मा के धाम तक लेकर नहीं जा सकते क्योंकि इनका पुन्य है मुं मृत्य लोक में आप थोड़ा सा वी गरत करते हैं तो पुन्य समाप्त हो जाता है कि पर हिंदू धर्म के तीन व्रते से बठा दिये जिन व्रतों का पुन्य समाप्त नहीं हुआ कि हिंदू धर्म के तीन व्रते से हो गये जिनका पुन्य समाप्त नहीं हुआ हमारत्य जिनका पुन्य प्रबलता में बढ़ता गया पहले नंबर पर एकादशी दूसरे नमबर पर प्रदोश और तीसरे नमबर पर शिवरात्री एकादशी भी 26 है तो प्रदोश भी जम के बोलते जाओ 26 है शिवरात्री केवल बारा केवल वाले और अगर अधीक मास की पढ़ जावे तो यह तो यहां सास्तर कह रहा है कि तीन व्रत हमारे यहां जिनका पुन्य समात्य नहीं हुआ जिनका पुन्य प्रवल हुआ बड़ा इसलिए आज माता है एक अधरशी का व्रत करती है और एकादरशी का व्रत कशार करकर अगर की जीव आतमा देते हैं कि मर भी गया तो तotal अस्तों फदल्स्रेसी निर्जला की करीब में निर्जला बहुत सरल थी निर्जला कहते हैं कामा एकदशी सकसे लंबी है कौन सी एकदशी कामा फिर मोक्षदा उससे नीची है मारत और निर्जला जो है बिल्कुल छोट्या सरूप है निर्जला का मतलब देखा जाए तो किवल दो चोटी करी होई है मस्तक पर बोर लगा कर्यक्ति है माते हें पर बिंदी लगी है निर्जला के सुंद्र गले में तुल्शी की मालाइं पेनी है निर्जला हात nearby जो हट फूल जैसी मातां पहेंती दिया आपको ध्यान में होगा ऐसा बढ़ा फूल होताता, अंव मैं उट writes य हाथ में आईसा लगा रहना तो निर्जला हित्फूल में तुल sangat llev धारण के मात निर्जला का छोटी है कि मात लचम्डीन उनके पास नहीं और निर्जलां से जाकर पूछा निर्जला ते कि आने का पारण क्या है तो बतांтор ना रहें आपसे पूछ रहे कि क्यों आई हो किसली आई हो क्या है कुमारे आने का तर्ट निर्जला ने कहा मेरी विंती केवल इतनी सी है मां कि मैं चाहती हूं कि मैं जीव के प्राण छूतने के बाद उसके प्राणों को जिस समय में लेकर जीवात्मा के प्राणों को परमात्मा तक भेजूंग बेकुंत तक भेजूंग गवलोगधाम तक पहजूंग उस बीच में मुझे ले जाते समय कई नरक भी बीच में पढ़ेंगे कई स्थान ऐसे बेतर नहीं आदिकादिक अधान में मुझे रोका ना जाना में सीधे बहुत द्यान से सुनना अज की कथा को साओ जिंदगी में मिली ना मिली पर यह कथा करेस्ता तो बहुत द्यान से सुनना इसकन्द पुरान यहां तक कहती है कि इस सथा के चरीतर को जो श्रवन कर लेता है उसको 26 एकादशी करने भी नहीं पड़ती इस एकादशी की केवल ये कथा सुनकर ही वो तर जाता है बहुत ध्यान से सुनना इसको कथा को सबसे पहला नियम एकादशी व्रत का सबसे पहला नियम है कि आप जिस दिन व्रत करो उसके एक दिन पहले भक्ति का संचार इस हिर्दय में कर लीजिए जिस दिन आप व्रत करो जैसे एकादशी का व्रत कर रहे हो तो दश्मी के दिन शाम का समय जब आवे, रात्री जब होने लगे, शाम का समय आवे, और रात्री का आप जब भोजन गरन करो, तो उस भोजन में कोई ऐसा पदार्त गरन मत करिये, जिस पदार्त के करण आपकी एका दशी बिगड़ द्याएं। कोई बेकार भोजन में करना है, सरिष्ट भोजन करिये दशने, और एका दशी का दूसरा नियम बहुत भ्यान से सुनियेगा, जिस दिन आपकी एका दशी का ब्रत हो, उस दिन प्रयास करियेगा, कि अपने हाथ से किसी भी ब्रक्च की कोई बत्ती तूटे ना, अपने हाथ से किसी भी ब्रक्च की पौधे की किसी भी ब्रक्च की पत्ती अपने हाथ से ना तूटे, बहुत ध्यान दिजेगा, एका दशी का ये दूसरा नियम है कि अपने हाथ से किसी पौधे की, किसी ब्रक्च की, किसी डाली की कोई पत्ती ना तूपे, इसका प्रयास किंखने कितना सुनदर व्याक्यान कहाँ है कितना सुनदर गनानि मारग कि मात्र एक ब्रची का ब्रत कर लेने पर और मातर एक ब्रतर लिंए घञे जो पूर्म में किया गया हमारा पाप कर्म है हमने किसी जीव की हत्या करी है हमने किसी को कश्ट प्रान पर आए हमने किसी को अपशब्द का है हमने किसी को तानिय जी हमने किसी को आड़ा तेड़ा का है हमने किसी को गालियां दे दी है मत्र एकादशी का ब्रत ही कर लेने पर इस तारे जो डोश हैं वो समात्थ हो जाते हैं आप एक विचार करिएगा खोड़ा सब्सक्राइब एक बात उतारिएगा एक अपने मन में एक बात को उतार कर रखिएगा कि आप अपने पाप को अपने पाप कर्म को जिस दिन करने वाले हो समाप्त करने वाले हो अपने पाप को आप जिस दिन समाप्ती पर लेकर जा रहे हो तो उसके एक दिन पहले आपको प्रसंता होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए कि कल मेरा पाप कटने वाला है कल मेरा पाप समाप्त सहे जो बाप कर्म दों मिल्ट जाए है कि सस्माप्त तो हुजए गडिन पहले आपके जरे पर प्रसंता हो कि मिल आ पर चोरे पर प्रसंट पाप कि आना चाहिए कि कल मिरा एका सीका वडत है आज दस्मियाल जा एका है तो क्या कहा 가서 कि झालिएगा कि एकादर्शी के दिन कोई दक्ट डाली की कोई पॉकल की पती ना तोड़ी जाया क्यों तो कह ख़ब अगर उस पत्ती को हम तोड से पत्ती को यह तो एंक सबस्सक्ट को czy को संस्सक्ट मोर्दन खाया हो चाहे तुमने फिर छिफसर खायो चाहे तुमने फिर बरत का कितना ही समान खा गए और तुमने सोचा कि यारी एकड़शी है तो फिर फिर उसका कोई धल पर नहीं हो सका कोई सुख पराप्ते नहीं है